नमस्कार सभी प्यारे विद्यार्थियों को, मैं कपिल चाहर स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने परिवार toptak पर, जहां हम सभी लोग आपको toptak पढ़ाएंगे और toptak पहुंचाएंगे। वीडियो की इस श्रृंखला में मैं आज आपके लिए लेकर आया हूं भारत के प्रमुख दर्रे, जिनको अंग्रेजी में आप पासेस के नाम से जानते हैं, पास कहते हैं आप उनको। और तिब्बती भाषा में जो दर्रा शब्द है, इस दर्रे शब्द के लिए ला शब्द प्रयोग किया जाता है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पर ला शब्द आपको दिखाई दे रहा होगा, तो यहाँ पर याद रखना है दर्रे को तिब्बती भाषा में ला कहा जाता है, जिसका अर्थ आपके दर्रे के साथ लगाया जाता है। तो आपसे एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि ला का अर्थ क्या है, तो आप बताइएगा ला का अर्थ होता है दर्रा। अब बात ही आती है कि दर्रा कहा किसे आता है, दर्रे से मतलब क्या है। तो जैसा कि आप लोग यहां पर देख रहे होंगे, एक आध चित्र मैंने यहां पर आपके लिए लगाया है। दर्रे का अर्थ होता है पर्वतीय रास्ते, पर्वतों के बीच से आवागमन के लिए जो रास्ते पाए जाते हैं उन रास्तों को आप दर्रे या पास के नाम से जानते हैं। यहां पर एक चीज देखिएगा, अगर हम दर्रों की बात करते हैं तो भारत के प्रमुख प्रमुख दर्रों की अगर मैं बात करूं तो भारत के प्रमुख प्रमुख दर्रों में आपको इतने दर्रे कंप्लीट करने हैं, आपको इसमें याद रखना है, जिनमें महत्वपूर्ण तौर पर हम लोग बात करेंगे कराकोरम दर्रे की, बुर्जिला की, पीर पंजाल की, जोजिला की, जो बेसिकली जम्मू कश्मीर में स्थित है। इसके अलावा थानला, मानला, लिपुलेख ये आपके उत्तराखंड में स्थित है। इसी तरीके से और भी है आपके नाथुला, जिलेपला, बूमला, यांगयाप, दिफू, तुजू, थालघाट, भोरघाट, सिमकोट्टा और पालघाट। ये आपके प्रमुख कुछ दर्रे हैं जो आप लोगों को यहां पर देखने हैं। एक तो क्वेश्चन इनकी स्थिति से बनता है कि आपसे पूछ लेता है, दर्रे का नाम देता है और आपसे कहता है कि ये दर्रा किस राज्य में स्थित है। अगर उस दर्रे के, अगर आपसे ये भी पूछ सकता है कि वह दर्रा किस जगह को किस जगह से जोड़ने का कार्य करता है, और यदि उस दर्रे के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन यदि होगी तो वह भी एग्जाम में आपसे पूछी जाती है। एक चीज आप याद रखिएगा, दर्रे से कभी भी बहुत ज्यादा डीप क्वेश्चन नहीं आता, दर्रों से बहुत सीधा साधा सा क्वेश्चन आता है जो ज्यादातर उनके स्थान से जुड़ा होता है कि वे किस राज्य के साथ में जुड़े हुए हैं। तो यहां पर एक एक करके हम लोग इनकी बात करेंगे, मुख्य दर्रों की बात करेंगे। तो सबसे पहले जम्मू कश्मीर राज्य में बात करते हैं। जम्मू कश्मीर राज्य में अगर हम बात करें तो देखिएगा सबसे प्रसिद्ध दर्रा जो है वो है आपका कराकोरम दर्रा। कराकोरम दर्रे के बारे में दो तीन फैक्ट आपको याद रखने हैं। सबसे पहला पॉइंट है भारत का सबसे ऊंचा दर्रा है, यह आपको याद रखना है। इसकी ऊंचाई समुद्र तल से 5654 मीटर है। इसके अलावा कराकोरम पर्वत श्रेणी में आता है, हिमालय पर्वत में स्थित, आपको पता है। अगर हम हिमालय पर्वतमाला की बात करें, ठीक है, अगर हम हिमालय पर्वतमाला की बात करें तो हिमालय पर्वतमाला में आपको याद होगा हिमालय पर्वत श्रेणी जो है वो चार श्रृंखलाओं में बटी हुई है, जिसमें सबसे बाहर की ओर जो पर्वत श्रृंखला है उसे आप लोग पार हिमालय या ट्रांस हिमालय के नाम से जानते हो। यहां पर देखेंगे आप तो ऊपर की तरफ यहां पर आपको पार हिमालय या ट्रांस हिमालय देखने को मिलेगी, उसके नीचे की तरफ आपको ग्रेट हिमालय, फिर उससे नीचे की ओर आपको लघु हिमालय और सबसे नीचे की ओर आपको शिवालिक श्रेणी देखने को मिलती है।
तो जो आपका ट्रांस हिमालय है, उस ट्रांस हिमालय को भी अगर आप देखोगे, मैं आपको पहले भी ये चीज एक वीडियो में करा चुका हूं, तो वहां पर आप इस चीज को देख सकते हैं कि ट्रांस हिमालय जो है, ये ट्रांस हिमालय भी चार श्रेणियों में बटा हुआ है, जिसमें सबसे ऊपर की ओर कराकोरम श्रेणी, कराकोरम के नीचे की तरफ लद्दाख श्रेणी, लद्दाख श्रेणी से नीचे की ओर जास्कर श्रेणी और उसके बाद कैलाश श्रेणी स्थित है। तो आपको याद रखना है कराकोरम दर्रा जो है ये आपका कहां पर स्थित है, तो कराकोरम दर्रा जो है ये आपका कराकोरम श्रेणी में स्थित है, जो आपको यहां पर दिखाई दे रहा है। ये कहां पर स्थित है, तो ये आपके ट्रांस हिमालय की कराकोरम श्रेणी में स्थित है। और आपको एक और चीज याद रखना है कि भैया ये जो है ये पाक के कब्जे वाले कश्मीर को चीन के साथ में जोड़ता है, है ना। यहां पर एक चीज देखिएगा, आप लोगों ने एक टर्मिनोलॉजी सुनी होगी जो है आपकी अक्साई चिन। अक्साई चिन की अगर हम बात करें तो यहां पर ये वाला जो हिस्सा है, इस वाले हिस्से को अक्साई चिन के नाम से जोड़ा जाता है, इस अक्साई चिन के नाम से जाना जाता है, क्योंकि ये वाला हिस्सा जो है ये चीन के द्वारा कब्जा रखा गया है। ठीक है, तो ये चीज आपको याद रखना है। आगे की तरफ चलते हैं, अगला दर्रा है वो है जोजिला। जोजिला दर्रे की अगर मैं बात करूं तो समुद्र तल से ऊंचाई 3528 मीटर है। कश्मीर घाटी को लेह से जोड़ने का कार्य करता है। किसको? कश्मीर घाटी को लेह के साथ में जोड़ने का जो कार्य करता है वो दर्रा है आपका जोजिला दर्रा। जोजिला दर्रा को आपको याद रखना है ये किस पर्वत श्रेणी में स्थित है, तो ये जास्कर श्रेणी में स्थित है। किसमें? ये जास्कर श्रेणी का एक भाग है। पीर पंजाल दर्रे की बात करें तो पीर पंजाल दर्रे की ऊंचाई समुद्र तल से ऊंचाई 3490 मीटर है। इसके अलावा पीर पंजाल पर्वत श्रेणी में स्थित है। पीर पंजाल श्रेणी ये भी आपके हिमालय का ही एक भाग है। और इसके अलावा पुलगांव से कोठी जाने का रास्ता इसी पर है, है ना। ये जो आपका दर्रा है ये पुलगांव को कोठी के साथ में जोड़ने का कार्य करता है। इसके अलावा बानिहाल दर्रे की बात करें, ठीक है, बानिहाल दर्रे की अगर हम बात करें तो आपको याद रखना है इसकी समुद्र तल से ऊंचाई 2832 मीटर है। इसके अलावा पीर पंजाल पर्वत श्रेणी में आता है और मुख्य तौर पर याद रखिएगा कि जम्मू और श्रीनगर को आपस में जोड़ता है। जम्मू और श्रीनगर को आपस में जोड़ने वाला जो दर्रा है वो कौन सा है? बानिहाल दर्रा है। इसके अलावा जवाहर सुरंग इसी दर्रे से बनी हुई है। ठीक है, जवाहर सुरंग की अगर हम बात करें, प्रसिद्ध जवाहर सुरंग की बात करें तो ये किस दर्रे में स्थित है? तो ये बानिहाल दर्रे में स्थित है। और जम्मू से श्रीनगर जाने वाला NH1A जो आपका नेशनल हाईवे है वो भी यहीं से होकर गुजरता है। इसके अलावा बुर्जिला दर्रे की बात करें तो इसकी समुद्र तल से ऊंचाई 4100 मीटर है और श्रीनगर को गिलगित से जोड़ने का कार्य करता है। किसको? श्रीनगर से आपके गिलगित को जोड़ने का कार्य जो करता है वो आपका बुर्जिला दर्रा करता है। बुर्जिला दर्रा बेसिकली जो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में स्थित है आपका गिलगित, और उसके अलावा श्रीनगर ये आपके भारत की तरफ जो हिस्सा है उसमें स्थित है। तो इन दोनों को यानी श्रीनगर को गिलगित से जोड़ने का कार्य करता है बुर्जिला दर्रा।
इसके अलावा आगे की तरफ देखिएगा बड़ा लाचाला, हिमाचल प्रदेश में बात करें, बड़ा लाचाला दर्रे की बात करें तो बड़ा लाचाला की इसकी ऊंचाई समुद्र तल से ऊंचाई 4843 मीटर है। ये जास्कर पर्वत श्रेणी में स्थित है और याद रखिएगा मंडी को लेह से जोड़ने का काम करता है। क्या? मंडी हिमाचल प्रदेश में स्थित है और लेह जो है वो आपके लद्दाख में स्थित है। इन दोनों को आपस में जोड़ने का कार्य जो करता है वो है आपका बड़ा लाचाला दर्रा। इसके अलावा देखिएगा सिपकीला दर्रा, हिमाचल प्रदेश में अगर हम बात कर रहे हैं आपके तो दूसरा दर्रा आपको याद रखना है सिपकीला दर्रा। इसकी समुद्र तल से ऊंचाई 4300 मीटर, जास्कर श्रेणी में स्थित है और याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है, शिमला को तिब्बत से जोड़ने का कार्य करता है। क्या? शिमला को तिब्बत से जोड़ने वाला जो दर्रा है वो कौन सा है? सिपकीला दर्रा। सतलुज नदी भारत में इसी के पास से प्रवेश करती है। ठीक है, सतलुज नदी जो है वो भारत में इसी दर्रे के पास से होकर भारत में प्रवेश करती है। इसके अलावा देखिएगा तो हिमाचल प्रदेश में आपको याद रखना है रोहतांग दर्रा। रोहतांग दर्रे की बात करें तो इसकी भैया पीर पंजाल श्रेणी में स्थित है। इसके ये पहला पॉइंट तो ये याद रखें किस श्रेणी में स्थित है, तो ये पीर पंजाल श्रेणी में स्थित है। इसकी समुद्र तल से ऊंचाई 4620 मीटर है और याद रखिएगा ये मनाली को लेह से जोड़ने का काम करता है। किसको? मनाली को लेह से जोड़ने का कार्य करता है। और याद रखिएगा रोहतांग सुरंग या अटल सुरंग जो विश्व की सबसे लंबी सुरंग है, यहां रोहतांग दर्रे के नीचे ही बनाई गई है और इसका आकार घोड़े के नाल के आकार का है। और आपको याद रखना है इसकी कुल लंबाई कितनी है, तो 9.02 किलोमीटर है ना। आपको याद रखना है भारत की या फिर आपके विश्व की सबसे बड़ी सड़क सुरंग जो है वो सबसे बड़ी सड़क सुरंग आपकी कौन सी है? अटल सुरंग है, रोहतांग सुरंग है, जो आपके रोहतांग दर्रे के नीचे बनाई गई है, जिसकी कुल लंबाई 9.02 किलोमीटर है। इसके अलावा उत्तराखंड राज्य की बात करें तो उत्तराखंड राज्य में आपको याद रखना है लिपुलेख दर्रा। लिपुलेख दर्रा जो है ये उत्तराखंड के पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है। ऊंचाई समुद्र तल से ऊंचाई 5334 मीटर है। इसके अलावा पिथौरागढ़ को जोड़ने का काम करता है तिब्बत के तकलाकोट से। ठीक है, तिब्बत के तकलाकोट से आपके जोड़ने का कार्य करता है ये पिथौरागढ़ को। और यह दर्रा कैलाश मानसरोवर की यात्रा के लिए विशेष महत्व रखता है। आपको विशेष तौर पर याद रखना है, कई बार आपके यहाँ पर यह क्वेश्चन आया हुआ है कि कैलाश मानसरोवर जाने वाले यात्री जो हैं वो किस दर्रे का प्रयोग करते हैं, तो लिपुलेख दर्रा उत्तराखंड। इसके अलावा देखिएगा तो माना दर्रा, माना दर्रा जो है ये उत्तराखंड के अंतिम गांव माना में स्थित है, है ना। इसकी समुद्र तल से ऊंचाई 5545 मीटर है और उत्तराखंड के माना गांव को ये तिब्बत से जोड़ने का कार्य करता है। किसको? उत्तराखंड के माना गांव को ये तिब्बत से जोड़ने का कार्य करता है। नीति दर्रा की बात करें तो ऊंचाई 5068 मीटर है और इसके अलावा उत्तराखंड की महान हिमालय श्रेणियों में स्थित है। कहां पर? महान हिमालय श्रेणी जो है उनमें ये स्थित है और उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ने का कार्य करता है। ठीक है, ये चीज आपको यहां पर याद रखना है। आगे की तरफ देखिएगा, सिक्किम राज्य की बात करें तो इस सिक्किम राज्य में आपको याद रखना है नाथुला दर्रा। ठीक है, नाथुला की अगर हम बात करें, एक चीज याद रखिएगा, जब आप ला शब्द यूज कर देते हैं तब आपको दर्रा लिखने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ला का अर्थ भी जो है वो क्या है, दर्रा, है ना। ये दर्रा सिक्किम राज्य में डोंगेक्या श्रेणियों में स्थित है। 4310 मीटर इसकी समुद्र तल से ऊंचाई है और ये दर्रा जो है ये सिक्किम को चुंबी घाटी, ठीक है, सिक्किम को चुंबी घाटी से जोड़ने का कार्य करता है। भारत चीन की सीमा पर होने के कारण इसका सामरिक महत्व अधिक है। 1962 में जब भारत चीन युद्ध हुआ था तो उसके बाद भैया इस दर्रे को बंद कर दिया गया था, लेकिन बाद में फिर 2004 में 2006 में आपके व्यापार की दृष्टि से इसको एक बार दोबारा से खोल दिया गया। इसके अलावा आपको याद रखना है जेलेपला दर्रा। जेलेपला दर्रा की बात करें तो सिक्किम और भूटान, सिक्किम को भूटान से जोड़ने का कार्य करता है। इसकी समुद्र तल से ऊंचाई 4270 मीटर है और इसका निर्माण तीस्ता नदी पर किया गया है। ठीक है, ये आपका कहां पर स्थित है तो आपको याद रखना है ये तीस्ता नदी के आसपास में स्थित है। बोमडीला दर्रा, अरुणाचल प्रदेश की बात करें तो बोमडीला दर्रा, इसकी समुद्र तल से ऊंचाई 2217 मीटर। इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश के तवांग घाटी को तिब्बत से जोड़ने का कार्य करता है। इसके अलावा तवांग में एक प्रसिद्ध बौद्ध मठ यहीं पर स्थित है। यांगयाप दर्रे की बात करें तो ये दर्रा भारत और तिब्बत के बीच, ठीक है, भारत और तिब्बत की सीमा पर स्थित है। ब्रह्मपुत्र नदी जो है, ब्रह्मपुत्र नदी भारत में इसी के पास से प्रवेश करती है। कई बार आया हुआ क्वेश्चन है कि भारत में ब्रह्मपुत्र नदी किस दर्रे से होकर प्रवेश करती है, तो यांगयाप दर्रा। दिफू दर्रे की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश और म्यांमार के बॉर्डर पर, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश और आपके म्यांमार के बॉर्डर पर स्थित है आपका दिफू दर्रा। इसके अलावा तुजू दर्रे की बात करें तो ये आपका मणिपुर राज्य में स्थित है, इम्फाल को म्यांमार से जोड़ने का कार्य करता है, है ना। अगर राज्य पूछा जाए तो राज्य आपको क्या लगाना है, मणिपुर राज्य लगाना है। इसके अलावा पालघाट दर्रे की बात करें तो ये आपका केरल राज्य के हैं, है ना। पालघाट दर्रे की बात करें तो इसकी समुद्र तल से ऊंचाई 300 मीटर है, है ना। कोझीकोड जगह का नाम है, कोझीकोड केरल और कोयम्बटूर तमिलनाडु को आपस में जोड़ने का काम करता है और अन्नामलाई और नीलगिरी की पहाड़ियों के बीच में स्थित है। कहां पर? अन्नामलाई और नीलगिरी की पहाड़ियों के बीच में स्थित है आपका पालघाट दर्रा। इसके अलावा देखिएगा सेनकोट्टा दर्रे की बात करें तो ये इलायची की पहाड़ियां, है ना, इलायची की पहाड़ियां जिन्हें आप कार्डामम श्रेणी के नाम से जानते हैं, कार्डामम पहाड़ियां भी कहते हैं आप इन्हें, जो केरला में स्थित है। बेसिकली आपसे ये भी पूछ लेता है कि भारत की सबसे दक्षिण में स्थित पर्वत श्रेणी का नाम क्या है, तो सबसे दक्षिण में स्थित पर्वत श्रेणी है वो है आपकी कार्डामम श्रेणी या इलायची की पहाड़ियां। तो ये जो है ये कार्डामम हिल्स को आपसे आपस में जोड़ने का काम करता है। ठीक है, ये चीज आपको याद रखना है। 210 मीटर इसकी समुद्र तल से ऊंचाई है और याद रखिएगा तिरुवनंतपुरम और मदुरई को आपस में जोड़ने का कार्य करता है। किसको? तिरुवनंतपुरम जो आपका केरल में स्थित है, मदुरई जो आपके तमिलनाडु में स्थित है, इन दोनों को आपस में जोड़ने का कार्य करता है सेनकोट्टा गैप। ठीक है, इसके अलावा थालघाट दर्रे की बात करें तो ये दोनों के दोनों थालघाट बोरघाट, ये दोनों के दोनों महाराष्ट्र में स्थित है। थालघाट मुंबई और नासिक को आपस में जोड़ने का कार्य करता है, जबकि भोरघाट की बात करें तो ये इसकी समुद्र तल से ऊंचाई 548 मीटर है और आपको याद रखना है मुंबई को पुणे और चेन्नई से जोड़ने का कार्य करता है। मुंबई को पुणे और चेन्नई से जोड़ने का कार्य करता है भोरघाट दर्रा। NH 48 Mumbai Chennai इसी दर्रे से होकर गुजरता है। कौन सा? NH 48 जो है वो भी आपके इसी दर्रे से होकर गुजरता है। यहां पर एक चीज पर गौर करिएगा भाई, इससे संबंधित पीडीएफ जितनी भी यूट्यूब की आपकी क्लासेस होती हैं उन सबकी पीडीएफ आपको कहां पर प्रोवाइड होगी, तो उसके लिए आपको toptak एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। toptak एप्लीकेशन को आप डाउनलोड करते हैं तो वहां पर आपको एप्लीकेशन के अंतर्गत एक ऑप्शन मिलेगा यूट्यूब पीडीएफ के नाम से, जहां पर आपको सारी की सारी जो पीडीएफ है वो आपकी प्रोवाइड हो जाएंगी। इसके अलावा भैया याद रखिएगा रीजनिंग का आपका क्रैश कोर्स रिकॉर्डेड एक बैच यहां पर स्टार्ट हुआ है। इसकी फीस केवल और केवल 699 रखी गई है, आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। 20 दिन में 20 चैप्टर मैथ्स का क्रैश कोर्स आपका चल रहा है। उसके अलावा रीजनिंग का भी 20 दिन में 20 चैप्टर कंप्लीट कराने का crash course specially group D के लिए चल रहा है। वीडियो यदि पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में नई इंफॉर्मेशन के साथ दोबारा आपसे मुलाकात करूंगा, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।